शोकुमकुम भागे में जहां सालों पुराने रास खुल रहे हैं और एक के बाद एक सच सामने आ रहे हैं जहां पहले रिया के सामने ये सच आया कि प्रग्या उसकी मा और प्राची उसकी बेहन है और उसके बाद उसके सामने ये सच भी आ गया कि उसकी बुआ ही है वो शक्स जिसने इन दोनों को अलग करवाया था जी यहां उसके माता पिता को अलग कराने के पीछे और कोई नहीं उसकी बुआ आलिया है जिसके बाद अब रिया ने कर लिया है फैसला कि वो अपनी माग को सच बताएगी और उनसे मिलके ही दिखाएगी लेकिन आप जल्द ही आने वाले ट्रैक में देखने वाले हैं कि कैसे अब आलिया को लेगी 25 साल पुराना वो राज जो अब कहानी में लाएगा एक बड़ा तुफान तो बता देते हैं आपको कि जैसे आपको पता ही है कि कहानी में कियारा की मात हो गई थी जो अभी और प्रग्या की पहली बेटी थी उसकी मौत हो गई थी लेकिन वो जिंदा है और वो इतने सालों से सिर्फ कौमा में है जिसकी सच्चाई आलिया ही जानती है क्योंकि आलिया को वो मिल गई थी लेकिन अब कहानी में उसकी वापसी की खबरे हो रही है आउट तो बता दे को सोर्सिस का कहना है कि आलिया अब अपने इस इक्के को सब के सामने लाएगी जिसके लिए वो करेगी ब्लैक मेल सबसे पहले रिया को कि अगर तुम चाहती हो कि तुमारी मा को उसकी पहली बेटी कियारा मिल जाए तो तुमें उससे ये सच छुपाना पड़ेगा और अपने बापा को भी ये सच नहीं बताना पड़ेगा लेकिन अब देखना ये है कि क्या रिया होगी ब्लैक मेल और क्या बताएगी अपनी मा प्रग्या को कियारा के जिन्दा होने की सचाई तो अब क्या होगा शो में आगे इसकी अपड़ेट के साथ जाल लौटेंगे हम बने रही हमारे साथ और साथी साथ सब्सक्राइब जरू कर लीजे हमारा चैनल टेली टॉप